Hello friends, Paras homeopathy Jodhpur Rajasthan से मैं dr ramdeo लमोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टिकी स्टूल, आपके मल के अंदर चिकनापन का बढ़ जाना या आपका जो मल होता है वो फ्लश के चिपकने लग जाता है। दोस्तों, ऐसी कंडीशन आपके साथ क्यों बनती है, इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं, इसकी वजह से आपको क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है, इसका नेचुरल तरीके से हम कैसे समाधान कर सकते हैं और स्टिकी स्टूल के अंदर होम्योपैथिक मेडिसिन का क्या रोल रहता है, कौन-कौन सी मेडिसिन किन-किन कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो कैसे परामर्श ले सकते हैं, ये तमाम जानकारियाँ इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं स्टिकी स्टूल। दोस्तों, हमारी जो स्टूल होती है हमारे हेल्थ का एक बहुत बड़ा इंडिकेटर होती है, यानी हमारी स्टूल के अंदर कई बार कंसिस्टेंसी, उसका कलर, उसकी फ्रीक्वेंसी बार-बार अगर चेंज हो रही है तो कहीं ना कहीं आपके हेल्थ इश्यूज हैं जिनको सही समय पे जानना जरूरी होता है। तो उसी क्रम में एक कंडीशन होती है स्टिकी स्टूल, आपके मल के अंदर चिकनापन बढ़ जाता है और वो स्टूल आपके फ्लश के बार-बार चिपकने लग जाती है। उसको फ्लश आउट करने के लिए आपको काफ़ी सारा पानी डालना पड़ता है, उसको फ्लश करने के लिए आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो ऐसी कंडीशन अगर आपके साथ है तो आपको भी ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि ये कंडीशन अगर आपके साथ लंबे समय तक बनी हुई है तो आपको कुछ समस्याएं हो सकती है जो आगे हम आपको बताएंगे कि इसकी वजह से क्या-क्या दिक्कतें होने लग जाती है। तो सबसे पहले जानते हैं कि दोस्तों, आपकी जो स्टूल होती है वो स्टिकी क्यों बनती है, किस कारणों की वजह से ऐसा हो रहा है। तो इसमें सबसे मुख्य कारण है आपके डाइट में कोई चेंजेस हो रहा है, या फिर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में कहीं ना कहीं कोई दिक्कत है, या कोई ऐसी मेडिसिन तो आप यूज़ नहीं कर रहे जिसकी वजह से आपको ये कंडीशंस डेवलप हो रही है। तो सबसे पहला रीज़न है दोस्तों, आपका जो फैट है वो सही तरीके से डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा, या जो आप फैट यूज़ कर रहे हैं एक्सेस में यूज़ कर रहे हैं, ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल कर रहे हैं, या आपके डाइजेस्ट सिस्टम के अंदर पेंक्रियाज आपका वर्क नहीं कर रहा, या आपके लीवर में कोई दिक्कत है, उसकी वजह से आप अपनी फैट को सही तरीके से डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। अगर डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं और कुछ कंडीशन में उसका एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं हो रहा है आपकी आंतों के द्वारा, तो भी आपको स्टिकी स्टूल का सामना करना पड़ सकता है। सेकेंड मुख्य कारण होता है कहीं ना कहीं आपकी आंतों के अंदर इन्फेक्शन का होना, पैरासाइट के इन्फेक्शन का होना, या आपकी आंतों के अंदर सूजन का होना, उसकी वजह से भी आपको स्टिकी स्टूल हो सकती है। नॉर्मल कंडीशन होती है जैसे आईबीडी की कंडीशन, इन्फ्लामेटरी बॉवल डिजीज, जिसमें क्रोन्स और अल्सरेटिव कोलाइटिस आते हैं, उन कंडीशन के अंदर भी आपको स्टिकी स्टूल का सामना करना पड़ सकता है। या फिर कहीं ना कहीं आपके स्टोमक के अंदर या आंतों के अंदर कोई घाव है, उससे हल्का हल्का ब्लीडिंग हो रहा है, वो आपकी स्टूल के साथ मिक्स हो रहा है, उसकी वजह से भी आपकी जो स्टूल होती है वो स्टिकी होने लग जाती है। कुछ कंडीशन ऐसे, ऐसे होती हैं जैसे एलर्जी कंडीशन है, सीलियक डिजीज है, सीलियक में आपको ग्लू-, ग्लूटेन से एलर्जी है, आप उस प्रोटीन को खाते हैं उससे आपको दिक्कत, डाइजेशन में दिक्कत होकर आपको स्टिकी स्टूल आने लग जाती है। या लैक्टोज इंटॉलरेंस है, काफ़ी लोगों को दूध पच नहीं पाता है, दूध से संबंधित जो प्रोटीन होती है वो डाइजेस्ट नहीं हो पाती है, उसकी वजह से भी आपको ये दिक्कतें हो सकती है। कहीं आपके लंबे समय से पेंक्रियाज में या लीवर के अंदर कोई समस्या चल रही है तो भी आपको ये दिक्कत हो सकती है। एक मुख्य वजह होती है आईबीएस, इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम, उसकी वजह से भी आपको स्टिकी स्टूल का सामना करना पड़ सकता है।
इसके अलावा बहुत सारी ऐसी कंडीशंस होती है जिसके अंदर आप कुछ आयरन कंटेंट्स का इस्तेमाल करते हैं एक्सेस के अंदर, या फिर non steroidal anti inflammatory drug ले रहे हैं किसी भी कारणवश, तो भी आपको स्टिकी स्टूल हो सकती है। अब चलिए दोस्तों बात करें कि आपको लंबे समय से ऐसी स्टूल पास हो रही है तो आपको क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है। खास दिक्कत में यह है कि आप पहली चीज़ तो आपका फैट जो होता है वो एब्जॉर्ब नहीं हो रहा, आपकी स्टूल के द्वारा पास हो रहा है। उसकी वजह से आपके अंदर जो फैट सोल्यूबल विटामिन्स होती हैं, जिसके अंदर ए डी ई के ये विटामिन्स आती हैं, उनकी बॉडी के अंदर कमी होने लग जाती है। यानी वो एब्जॉर्ब प्रॉपर तरीके से नहीं होगी तो आपकी बॉडी के अंदर कमी होगी। आपके विटामिन ए के कारण आपकी आंखों में दिक्कत होने लग जाती है, डी के कारण काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशन, आपकी इम्यूनिटी डाउन होने लग जाती है, आपकी हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती है, उसके साथ में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन कम होने लग जाता है। ई विटामिन ई की कमी की वजह से आपके बालों की समस्या होने लग जाती है। विटामिन के की वजह से भी काफ़ी सारी ऐसी समस्याएं आपको दिखने लग जाती है। फैट बॉडी से लॉस होने के कारण आपका वेट कम होने लग जाता है, आप थके थके से महसूस करने लग जाते हैं। ऐसी समस्या काफ़ी लोगों के साथ देखी जाती है। या जिन लोगों के इंटेस्टाइन के अंदर कोई ब्लीडिंग, किसी भी पार्ट से ब्लीडिंग हो रही है, उसकी वजह से स्टिकी स्टूल आ रही है, तो उस कारण आप एनीमिक हो सकते हैं। तो ये जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं दोस्तों, काफ़ी लंबे समय के बाद में देखने को मिलती है और उस टाइम आपको पता नहीं चलता था कि लंबे समय से आपको स्टिकी स्टूल था, आप ध्यान ही नहीं दे पाते हैं। चलिए, आपको ये समस्या है तो इसका नेचुरल तरीके से कैसे समाधान कर सकते हैं। सबसे पहला है दोस्तों, आप अपनी डाइट के अंदर कम से कम फैट्स जो चीज़ें हैं फैट लेने की कोशिश करें। जंक फूड, फास्ट फूड या पेस्ट्री आइटम या केक है वगैरह, इनका इस्तेमाल कम से कम करें, यानी बेकरी प्रोडक्ट्स का कम से कम इस्तेमाल करें। जो डेयरी प्रोडक्ट्स के अंदर है, मिल्क है, ज़्यादा फैट वाली चीज़ें, उनका आप कम से कम इस्तेमाल करें। या जो जो लोग नॉन वेज नॉन वेज का इस्तेमाल करते हैं वो कम से कम उस चीज़ का इस्तेमाल करने की कोशिश करें। आप अपनी <clears throat> बॉडी को हाइड्रेट करने के लिए ज़्यादा वाटर इंटेक करें, यानी थोड़ा थोड़ा तो पानी पानी बार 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 आप पीता रहें। आप जो <clears throat> नेचुरल जो फाइबर्स होते हैं, जैसे सोल्यूबल फाइबर है, नॉन सोल्यूबल फाइबर है, उनका आप अच्छी कंटेंट्स के अंदर अच्छी मात्रा में आप लीजिएगा। उसके अंदर आप हरी सब्जियां हैं, फल फ्रूट है, ताज़ा फल फ्रूट है, उनको आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। रेगुलर एक्सरसाइज आप ज़रूर करें, उससे आपकी स्टिकी स्टूल में काफ़ी आपको हेल्प मिलती है। अब बात करते हैं दोस्तों, इन नेचुरल तरीकों से समाधान नहीं हो पाता तो होम्योपैथिक मेडिसिन कैसे हेल्प कर सकती है। सबसे टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों प्लेटिना। प्लेटिना एक ऐसी दवा है जिसके अंदर आपको स्टिकी स्टूल, चिपकने वाली, ऐसा लगता है क्ले कलर का पेस्ट टाइप आपका स्टूल पास हो रहा है, थोड़ा सा ही स्टूल पास होता है, काफ़ी जोर लगाते हैं उसके बाद थोड़ा सा ही स्टूल पास होती है, उस कंडीशन में प्लेटिना का यूज किया जा सकता है। या जो लोग ट्रेवलिंग बिजनेस करते हैं या ट्रेवलिंग जॉब करते हैं, उनके अंदर बार बार आपका खाना पानी चेंज होता है, उसके अंदर स्टिकी स्टूल की समस्या है, तो उनके लिए भी प्लेटिना बहुत अच्छी दवा है।
नेक्स्ट सेकंड मेडिसिन है दोस्तों, वो है बर्बेरिस वल्गेरिस। बर्बेरिस वल्गेरिस को आप स्टोन के लिए ही जानते हैं, लेकिन इसका डाइजेस्टिव सिस्टम पे भी बहुत अच्छा रोल रहता है। जिन लोगों को काफ़ी समय तक स्टूल पास करने के लिए जोर लगाना पड़ता है, बार बार इनइफेक्चुअल अर्जिंग होती है, बार बार जाते हैं, बार बार थोड़ी सी स्टूल पास होती है, या साथ में उनको जलन होने लग जाती है लेटरिन वाले रास्ते में, दर्द होता है, ऐसी कंडीशन में बर्बेरिस वल्गेरिस थर्टी पावर का इस्तेमाल किया जा सकता है। एक मेडिसिन और डिस्कस करेंगे, वो है अर्जेंटम नाइट्रिकम। दोस्तों काफ़ी लोगों के साथ आईबीएस की समस्या रहती है, काफ़ी लोगों के साथ एंग्जाइटी की समस्या रहती है, काफ़ी लोग वर्क स्ट्रेस ज़्यादा करते हैं, तो उसकी वजह से स्ट्रेस अगर दिमाग में बढ़ जाता है, उसका आपके इम्पैक्ट डाइजेशन सिस्टम पे आने लग जाता है। उसकी वजह से अगर आपको स्टिकी स्टूल पास होती है तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए अर्जेंटम नाइट्रिकम बेहतर मेडिसिन है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है जिसको आप पेस्टी स्टूल या स्टिकी स्टूल के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी समस्या है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके इस समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।